केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah Bihar के दो दिवसीय दौरे पर हैं। आपको बता दें कि कल उन्होंने पूर्णिया में जनसभा को संबोधित किया, तो वहीं आज किशनगंज में जो है बूढ़ी काली मां मंदिर में पूजा अर्चना की। यहाँ मान्यता है कि जो भी अपनी मुराद लेकर आता है उसे पूरी की जाती है और माँ पूरी भी करती है। ऐसे में नवरात्र शुरू होने वाला है, उससे पहले अमित शाह ने पूजा अर्चना की। आप तस्वीरों में साफ तौर से देख सकते हैं कि किशनगंज के बूढ़ी काली मंदिर में पूजा अर्चना की, वहीं विधि विधान के साथ ही पूजा अर्चना हुआ। वहीं वहां के पुजारी ने भी अमित शाह को पूरी तरीके से जो है पूजा पाठ कराया। वहीं आपको बता दें कि बंगाली रीति रिवाज से यहाँ पूजा की जाती है, वहीं शंखनाद भी किया गया। तस्वीर आपके सामने है कि किस तरीके से किशनगंज के बूढ़ी काली मंदिर में जो है वहां पर शंखनाद हुआ, वहीं मंत्र उच्चारण भी की गई। पूरी तस्वीर देखिए कि किस तरीके से अमित शाह गृह मंत्री वहां पर पहुंचे हैं और 2024 की आगाज जो है शंखनाद हो गया है और किस तरीके से महागठबंधन की सरकार को बिहार से उखाड़ फेंकने का एक संकल्प ली, भी लिया गया है। ये तस्वीर देखिए कि किस तरीके से किशनगंज से जो तस्वीरें आ रही है वो बूढ़ी काली मंदिर की है, जहां पर मान्यता है कि जो भी अपनी मुराद लेकर आता है उसकी मुराद पूरी होती है और तमाम बीजेपी के बड़े नेता उनके साथ हैं, चाहे वो मंगल, पूर्व स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे हों या कह सकते हैं कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल हो, तमाम बीजेपी के बड़े नेता गृह मंत्री के साथ हैं। और वहीं पूजा अर्चना भी की, वहीं विधि विधान के साथ माँ काली की पूजा हुई, वहीं शंखनाद भी किया गया और जो है कह सकते हैं कि तस्वीर आपके सामने है कि किस तरीके से मंत्र उच्चारण हो रहा है और मां को प्रसन्न करने के लिए गृह मंत्री अमित शाह वहां पर पहुंचे हैं। और आज जो है कह सकते हैं कि एक बार फिर से सीमांचल के इलाकों से उन्होंने शंखनाद कर दिया है। कल जिस तरीके से उन्होंने भाषण के दौरान अमित शाह ने सीधे तौर पर नीतीश कुमार वहीं लालू प्रसाद यादव पर जमकर हमला बोला और संबोधन में कई बार नीतीश कुमार पर उन्होंने हमले किए। कहे, कह, कह सकते हैं कि जितने बार उन्होंने संबोधन में भाषण दिया उतनी बार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का नाम लिया। वहीं आज किशनगंज में भी उन्होंने बूढ़ी काली मंदिर में जो है वहां पर पूजा अर्चना की है। तस्वीरें किशनगंज से आ रही है, जहां हम आपको तस्वीरों में दिखा रहे हैं कि किस तरीके से किशनगंज में अमित शाह जो गृह मंत्री है पूजा अर्चना की है। वहीं उन्होंने साफ तौर से जो है कहा जाता है कि इस मंदिर की खासियत है कि जो भी अपनी मनोकामना लेकर आता है वो पूरी होती है। तो यानी कह सकते हैं कि अमित शाह कहीं ना कहीं अपनी मनोकामना लेकर इस मंदिर में पहुंचे हैं और 2024 में केंद्र में सरकार बनाएंगे। वहीं आपको बता दें कि बिहार से बिहार में भी जो है सरकार पूरी तरीके से फुल बहुमत में बीजेपी की बनेगी, इसका उन्होंने शंखनाद जो है आज किशनगंज में किया। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहें the HD News के साथ और देखते रहें the HD News.